अगर आपको किसी भी सरकारी यूजना का पैसा डिरेक्ट अपने बैंक अकाउंट में लेना है तो उसके लिए आपके अधार NPCI के साथ आपका बैंक अकाउंट लिंक होना चाहिए अगर आपके अधार NPCI के साथ आपका बैंक अकाउंट लिंक नहीं होता है तो उसकी अधार NPCI या फिर NPCI होता क्या है तो देखिए NPCI की फुल फॉर्म है National Payment Corporation of India जिसके जरीए जो सरकार है अलग-अलग योजनाओ के माध्यम से आपके bank account में direct benefit transfer के थूप कुछ पैसे transfer करती है योजनाओ के अंतरगर अलग-अलग तरीके से आपको lab दिया जाता है अब यहां के काफी सारे लोग ऐसे होते हैं जिनके अधार NPCI के साथ उनका bank account link होता है लेकिन काफी सारे लोग ऐसे भी हैं जिनके अधार NPCI के साथ उनका bank account link नहीं होता है तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वालाओं कि किस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि आपके अधार NPCI के साथ आपका bank account link है या फिर नहीं और अगर आपके अधार NPCI के साथ आपका bank account link नहीं है तो आप किस तरीके से उसे link करवा सकते हैं ताकि सरकारी योजना के अंतरगर जो भी lab आपको दिया जाता है वो डिरेक्ट आपके बैंक अकाउट में पहुंच सके तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं बट वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पे फिर्स टाइम विजिट कर रहे हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ने किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकोन को भी ओल पे दबा के सैट कर दीजी ताकि जो भी वीडियो आने वाली हो उन सबी के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके तो चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप चेक करोगे कि आपके अधार NPCI के साथ आपका बेंक अकाउट लिंक है या फिर नहीं तो उसके लिए देखिए आप अपने ब्राजर को उपन करेंगे जिस भी ब्राजर को आप यूज करते हो और आपको सर्च बॉक्स में सिंपली टाइप करना है अधार NPCI इतना टाइप करने के बाद जैसी आप सर्च के उप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको दिखिए स्टार्टिंग में एक लिंक दिखने को मिल जाएगा चेक अधार बैंक लिंकिंग स्टेटस रेजिडेंट पॉर्टल ओफ यू आई डिए इस लिंक पे सिंपली आप क्लिक करेंगे उसके बाद दिखिए यहाँ पे आप नेक्ष्ट पेच पे जाएंगे यहाँ पे आपको दिखावा दिखाई देगा चेक अधार बैंक लिंकिंग स्टेटस और यहीं पे आपको नीचे की तरफ आजाना है यहाँ पे आपको सबसे पहले अपना अधार नमबर एंटर करना है और अधार नमबर के साथ साथ यह जो capture code दिया गया है यह capture code एंटर करके send OTP के option पे आप click करेंगे उसके बाद आपके अधार card के साथ जो भी mobile नमबर लिंक होगा पे एक OTP आएगा OTP आप एंटर करेंगे और यहाँ पे submit करेंगे उसके बाद देखी यहाँ पे आपको आपका अधार और bank linking status देखने को मिल जाएगा आपको यहाँ पे आपका अधार नमबर देखने को मिलेगा और आपका bank linking status active है या फिर active नहीं है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा bank linking date जिस date पर भी आपने link करवाया होगा वो date देखने को मिल जाएगी ताथ ही यहाँ पर आपको आपके bank का name देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पे आपको सबसे पहले चेक कर लेना है कि यहाँ पे जो detail दी गई है वो सही है अगर सही है तो यहाँ पे आपको कुछ भी करने की जुरुवत नहीं है आप अगर इसी bank में अपने सरकारी योजनाओं का पैसा लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे कुछ भी छेड क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको बिल्कुल last में आ जाना है लास्ट में देखिए आपको एक option दिखाई देगा अधार सीडिंग प्रोसेस इसके लिए यहाँ पे आपको प्लस का बटन मिलेगा इस पे क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद click here to view के option पे क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे आपके सामने page number 3 पे आपको आजाना है और यहाँ पे एक application form आपके सामने आजाता है जिसमें आप लिखा देख सकते हैं application for linking seeding अधार number and receiving dbt benefit into bank account NPCI mapping यानि कि अगर आपके bank account के साथ आपका NPCI अधार link नहीं है तो यहाँ पे इस form की मदद से आप successfully अपने bank account को NPCI के साथ link कर सकते हैं तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको अपनी branch का name enter करना है अपना account number enter करेंगे अपना name यहाँ पे आप enter करेंगे उसके बाद अगर आप signature करते हैं तो यहाँ पे अपने signature करेंगे अगर आप thumb लगाते हैं तो यहाँ पे अपना thumb लगाएंगे उस form को अधार कार्ड की copy के साथ अपनी branch में जमा करा देना है जब आप ये form अपने bank में जमा कर देंगे तो जैसे ही verify होगा उसके बाद successfully आपका अधार NPCI bank account के साथ link कर दिया जाएगा और उसके बाद जो भी सरकारी योजनाओ का benefit होगा वो असानी से आप अपने bank account में ले सकेंगे तो friends उमीद है आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को like कीजिए, share कीजिए साथ ही कोई doubt question ये suggestion है तो comment box में जाके जरूर लिखेगा तो चलिए हम मैं आपसे मिलूँगा एक और नई वीडियो में एक नए topic और एक नई जानकारी के साथ